हिंदी सिनेमा पर कई ऐसी फिल्में हैं जो फौज के ऊपर बनी हैं। चाहे हम बात लक्ष्य की करें, बॉर्डर की करें या फिर बात करें ये तुम्हारे हवाले वतन साथियों। और ऐसी ही फिल्म एक बार फिर हिंदी सिनेमा पर रिलीज होने के लिए तैयार है। एक ऐसे व्यक्ति की कहानी जो कि फौज के लिए कुछ भी कर गुजरने को तैयार है। लंबे समय के बाद एक ऐसी फिल्म हिंदी सिनेमा घरों में जो है वो उतरने वाली है। एक जून को फौजा नाम की फौजियों पर बनी ये फिल्म जो है वो लगने वाली है। और इसी के चलते क्योंकि हरियाणा जो है, हरियाणा से जुड़ी हुई ये फिल्म है और हरियाणा के ही एक फौजी की फिल्म जो है वो ये है, तो हरियाणा में इसका प्रमोशन होना तो बिल्कुल बनता है। गुड़गांव में हम मौजूद हैं और Gurugram में आज उनकी स्टार कास्ट जो है वो पहुंची है। हमारे साथ फिल्म के जो स्टार कास्ट कार्तिक धम्मू हैं वो हैं, ऐश्वर्या हमारे साथ हैं और डायरेक्टर प्रमोद मंगला जो है वो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है। सबसे पहले कार्तिक जी आपसे बात करना चाहूँगी, आपकी पहली फिल्म है ये, तो किस तरीके का जो एक्सपीरियंस है वो रहा है फौजा को लेकर?
जी, मैं सभी को यही बोलता हूँ कि मेरी पहली फ़िल्म है और मैं अपने आप को बहुत खुशनसीब समझता हूँ कि पहली फ़िल्म और वो भी फ़ौज की फ़िल्म, एक फ़ौज की कहानी। I think किसी भी न्यू कमर के लिए ये तो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है। तो मैंने ये अपॉर्चुनिटी को पूरा अपने पूरा सीज़ किया और अपना हंड्रेड परसेंट दिया। और मुझे लगता है कि अगर जो न्यू कमर्स होते हैं उनको उनके लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये होता है कि आपके पास एक बहुत अंडरस्टैंडिंग डायरेक्टर हो। और प्रमोद जी बहुत ही अंडरस्टैंडिंग थे, थोड़ा थोड़ा डांटते भी थे थोड़ा, लेकिन ओवरऑल उन्होंने बहुत सपोर्ट किया और एक कह सकते हैं एक प्लेटफॉर्म दिया कि करो, आपको जो लगता है, आप जो आपके जो भी इमोशंस है उसको पूरा रॉली पूरा यूटिलाइज करो। तो I think overall experience बहुत अच्छा था। और जो मेरे साथ को एक्ट्रेस थी ऐश्वर्या, वो भी बहुत सपोर्टिव थी क्योंकि उनका भी उनकी भी पहली फिल्म थी, तो I guess energy similar थी हम दोनों की। तो ओवरऑल
मतलब नर्वसनेस जो है वो दोनों में बराबर की रही होगी उस समय में।
आई थिंक वो थोड़ा ज़्यादा नर्वस थी मुझसे, uh, लेकिन नहीं, हाँ ओवरऑल नर्वसनेस थी, लेकिन सपोर्ट भी था, तो एक अच्छा बैलेंस था।
चलो बैलेंस तो अच्छा था, लेकिन पहली हरियाणवी फिल्म है ना, तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज था। एक तो पहली फिल्म और ऊपर से हरियाणवी फिल्म, तो मेहनत जो है वो किस तरीके की रही हरियाणवी बोलने में, समझने में? कई लोग जो है वो समझ भी नहीं पाते हैं, बोल नहीं पाते हैं, अलग-अलग तरीके की हरियाणवी होती है, तो कैसा रहा वो एक्सपीरियंस?
ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आई थिंक डेफिनेटली जो प्रोसेस था समझने का, ऑब्जर्व करने का, मुझे तो बहुत एक्साइटिंग लगा क्योंकि आई थिंक हरियाणा का जो कल्चर है वो बहुत ही वेलकमिंग है, आपको बहुत वेलकम करता है। हम जहाँ पर भी शूट भी कर रहे थे वहाँ पे जो भी लोग थे, बहुत सारे लोग आते थे देखने के लिए और वो बहुत ही वेलकमिंग थे। कोई कोई खाना लेके आ जाता था, कोई कोई लोग आके बस देखते थे सेट में क्या हो रहा है, हमसे बातें करते थे। इस बातचीत में ही मुझे लगता है कि हम पूरा कल्चर में घुस गए, हम एज अ फैमिली हो गए टोटली।
तो आपको कुछ ऐसा कुछ इंसिडेंट होगा, क्योंकि हरियाणा में रहे तो बिल्कुल एक छोटा सा मतलब एक ऐसा इंसिडेंट जिससे कि आपको हमेशा याद रहेगी कि हाँ वो वाला जो घटना थी वो बड़ी रोमांचक थी।
तो आई थिंक <laughs> ऐसे बहुत, बहुत सारे हुए थे। एक चीज़ था कि आ, मैं बाइक चला रहा था और मेरे साथ ऐश्वर्या पीछे बैठी हुई थी, तो प्रमोद सर ने बोला कार्तिक तुम थोड़ा बाइक चला रहे हो, हीरो टाइप करना। मैं एक्चुअली बाइक चलाने में मुझे थोड़ा मुझे थोड़ा डिफिकल्टी होता था। मैं कहा नहीं सर मैं कर लूँगा। मैं बाइक में बैठा, मैंने ऐश्वर्या को बोला ऐश्वर्या रेडी? ऐश्वर्या थोड़ी डरी हुई थी, कार्तिक चला लोगे ना? मैं चला लूँगा, क्या हुआ। और सौ, एक सौ पचास लोग थे, सब देख रहे थे। प्रमोद सर ने बोला एक्शन, मैंने बाइक चलाई, दोनों गिर गए और सब हंस रहे हैं। <laughs> तो ऐसे ऐसे सिचुएशंस बहुत हुए थे हमारे, लेकिन आई थिंक ओवरऑल हम एक, हम फोर्टी, फोर्टी फाइव डेज़ की शूट थी, आई थिंक सब एक फैमिली बन गए थे। और मोर देन एनीथिंग सीरियसली बात यह है कि जो सब्जेक्ट मैटर था वो ऑब्वियसली एक बहुत ही इमोशनल सब्जेक्ट मैटर था और एक रियल लाइफ स्टोरी थी, तो सबने बहुत रिस्पॉन्सिबली काम किया है इस फिल्म में। और अब आप फर्स्ट जून को रिलीज़ हो रही है, लोग देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट इस फिल्म से कुछ ना कुछ तो वो लेके जाएंगे ही जाएंगे, हंड्रेड परसेंट।
हंड्रेड परसेंट दावा है यहाँ पर कार्तिक धम्मू का कि बिल्कुल कुछ ना कुछ जो है लोग अपने साथ सीख जो है वो लेकर जाएंगे। ऐश्वर्या हमारे साथ हैं, ऐश्वर्या से बात करेंगे। ऐश्वर्या, आपकी भी पहली फिल्म थी, नर्वसनेस जो है वो दोनों तरफ बराबर थी, लेकिन, अ, कार्तिक जी कह रहे हैं आप ज़्यादा नर्वस थी, ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए क्योंकि मैं आखिरी कास्ट मेंबर थी लॉक होने के लिए एंड मुझे, अ, काफ़ी सर्च के बाद मुझे प्रमोद मंगला सर ने लॉक किया है एंड, अ, एक हफ्ते पहले मूवी स्टार्ट होने के मैं ऑन बोर्ड आई हूँ और, अ, बाकी जो कास्ट है वो काफ़ी पहले से लॉक थे एंड उन्हें, अ, स्क्रिप्ट की बेटर नॉलेज थी। सो मुझे नर्वसनेस थोड़ी सी ज़्यादा थी, बट, अ, सेट पे आते ही एवरीवन वाज, सभी इतने, अ, सपोर्टिव थे, स्पेशली डायरेक्टर सर, कि हमारा सारा नर्वसनेस, अ, ख़त्म हो गया एंड, अ, वो हमें पूरी छूट देते थे सेट पे, जैसे तुम्हें एनैक्ट करना है करो, जो फील करना है करो। सो उस हिसाब से हमें बहुत सपोर्ट मिला है एंड, uh, जैसे ही मूवी आगे बढ़ती गई नर्वसनेस तो पूरा ही चला गया। इनफैक्ट हम लोग बहुत ही एक्साइटेड थे टू शूट एवरी डे।
तो हरियाणा में कैसा एक्सपीरियंस जो है वो रहा है कि हरियाणा वालों को क्या थैंक यू बोलोगे, क्या बोलोगे कि कैसा एक्सपीरियंस जो है वो रहा है?
मेरा फर्स्ट टाइम था हरियाणा में, मैं मुंबई में रहती हूँ। मुझे तो बहुत ही, अ, अच्छा लगा, मेरे लिए एक मेमोरी है फॉरएवर, ये मेरे याद में रहेगी, यादों में। एंड यहाँ के लोग काफ़ी अलग और काफ़ी अच्छे हैं, वेरी सपोर्टिव, वेरी काइंड। ये जो अभी इन्होंने बताया एक्सीडेंट के बारे में, उसके बाद भी सारे लोग, ये जो डेढ़ सौ लोग थे, सारे के सारे आके हमें हेल्प करने लगे। कोई हमें कार में ले जा रहा है एंड ऑल दैट, पानी दे रहा है। सो, अ, यहाँ के लोग बहुत ही ज़्यादा काइंड और सपोर्टिव हैं। एंड, uh, शूट के टाइम पे भी सारे लोग, uh, काफ़ी प्रोत्साहित करते थे हमें, बिफोर द शूट और शूट के बाद भी। सो, यहाँ का एक्सपीरियंस
लास्ट मैसेज जो है वो, अ, लोगों को क्या कहना चाहोगे, क्योंकि हरियाणा में शूट हुआ है, हरियाणा के लोग ही देखने वाले हैं, तो उन्होंने अगर ओके कर दिया तो फिर मतलब बल्ले बल्ले है, तो एक मैसेज क्या देना चाहेंगे उन्हें?
जी, आई थिंक uh, मैं ये बोलूँगा कि ये फिल्म हरियाणा में शूट हुई है और जैसे आपने बोला है कि एक हरिया-, हरियाणवी फ़ौज की कहानी है, लेकिन ये कहानी बस हरियाणा, मुझे लगता है कि ये ऑल ओवर इंडिया यूनिवर्सल कहानी है कि बाप बेटी की कहानी है, फ़ौज की कहानी है। लेकिन हाँ, ओवरऑल मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है हरियाणा में बहुत अच्छा था और मैं यही कहूँगा कि हरियाणा के लोग तो देखे ही देखे, लेकिन बाकी सारे पूरी जो भी है, जो भी जिन जिनको भी लगता है फ़ौज के लिए एक रिस्पेक्ट है और एक डेडिकेशन है, तो मुझे लगता है कि उन सबको ये फिल्म देखनी चाहिए। और जी ये कहूँगा, थैंक यू.
आप क्या बोलोगे?
मैं यही बोलूँगी कि ये मूवी जो है सिर्फ फ़ौज पे तो है ही, आपको पता है, सिर्फ बट सिर्फ फ़ौज पे नहीं है, ये पारिवारिक, एक परिवार क्या गुजरता है, एक बीवी, एक, अ, माँ, एक बहन क्या गुजरती है फ़ौजी की, उन्हें जो रोज़ में, रोज़ चर्या में जो उन्हें दिक्कतें आती है, जो उनके ख्याल होते हैं, कितने डरे रहते हैं, वो सब भी दिखाया गया है। ऑल्सो ये फिल्म सपनों के बारे में भी है कि कैसे एक, अ, बाप का एक सपना रहता है, बेटा पूरा करता है, कितनी जिम्मेदारी है, वो सब पे भी है। तो आई थिंक ये फुल ऑन पारिवारिक, अ, फिल्म है, इमोशनल है, बहुत इमोशनल है एंड, I think ये लोगों को ज़रूर से ज़रूर पसंद आएगी।
बिल्कुल, हमारी भी जो है वही आपको शुभकामना, शुभकामनाएं हैं कि ये फिल्म जो है हरियाणा के लोगों को और आसपास के लोगों को जो है वो बहुत पसंद आए। प्रमोद जी अब हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे फिल्म के बारे में। प्रमोद जी, अ, पवन जी की पहली फिल्म थी, कार्तिक जी की पहली फिल्म थी, हालांकि पवन जी की हरियाणवी पहली फिल्म कह सकते हैं, है ना, और कार्तिक जी की पहली फिल्म थी, ऐश्वर्या जी की पहली फिल्म थी, तो कितना चैलेंजिंग था क्योंकि उनको, पवन जी को जो है आपको हरियाणवी भी सिखानी है, इन लोगों के साथ भी एक पॉलिशिंग जो है वो लगातार जारी है, पॉलिशिंग, तो वो किस तरीके का चैलेंज रहा आप लोग के लिए?
Yes, now you are right. मैडम, ये मेरी भी पहली फिल्म है, फीचर फिल्म मेरी भी पहली है। अभी जैसे कार्तिक और ये ऐश्वर्या बोल रहे थे कि नर्वस, इनसे ज़्यादा नर्वस तो मैं था, क्योंकि देखिए मैडम कि पवन जी जो हैं, ये हमारा सौभाग्य है कि पवन जी जैसे जो राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता एक एक्टर जो हमारे साथ और हरियाणवी फिल्म करने के लिए वो तैयार हुए, एक बड़ी बात है। अब बात इन दोनों ने, मैंने क्या, मैं तो एक स्क्रिप्ट के साथ इनको कुछ बता सकता था, बट इन्होंने इनकी खुद की मेहनत थी। कार्तिक ने जैसे एक महीना डेढ़ महीना हरियाणवी को, वो लहजे को सीखने में लगाया, ऐश्वर्या ने भी कहीं कहीं हमने इसको हरियाणवी सीखी। ये सही कह रही कि सबसे लास्ट थी ये लॉक होने वाली, बट इन्होंने इतनी जल्दी ग्रैब किया। मुझे, मैं डर रहा था, मैं ज़्यादा नर्वस था इसको लेके कि इतने दिनों में कैसे कर पाएगी, but she did very well. मतलब, आ, मुझे नहीं लगता था कि इतनी जल्दी कोई ग्रैब कर सकता है, बट इन्होंने किया। अब आती है फिल्म की बात। मैडम, एक लाइन है हमारी फिल्म में कि दुनिया का सबसे महंगा ब्रांड कौन सा है कपड़ों का, दुनिया में कपड़ों का सबसे महंगा ब्रांड कौन सा है मैडम?
हम्म,
वो है इंडियन आर्मी की वर्दी।
बिल्कुल।
उसको खरीदा नहीं जा सकता, उसके लायक बनना पड़ता है, जलना पड़ता है।
जी।
अब मैं यूं कहूं तो इसी लाइन के आसपास हमारी पूरी फिल्म है। इस फिल्म में मैडम सेना को हर सीन में, हर डायलॉग में, हर गाने में आपको सेना दिखेगी, सेना का समर्पण दिखेगा कि किस तरह से जब एक जवान सेना में भर्ती होता है तो अकेला नहीं होता मैडम। माँ अपना रात का खाना छोड़ती है कि मेरा बेटा खाएगा तो वो 1600 मीटर की दौड़ पूरी करके सेना को भर्ती होगा। बहन अपने खर्चे कम करती है कि मैं, अ, अब पढ़ाई नहीं छोड़ देती है कि मैं अगर पढ़ूंगी मेरा खर्चा होगा तो मेरा भाई सेना को मैं भर्ती नहीं हो पाएगा, भारत माँ की सेवा कैसे होगी। दोस्त उसके, उसको इनकरेज करते हैं, उसकी हेल्प करते हैं कि वो सेना में भर्ती हो। भाई अपनी खर्चे कम करता है कि ताकि मेरा भाई सेना में भर्ती होगा। और बाप, बाप तो शायद दिखाता भी नहीं है अपने दुख कि एक मेरा बच्चा अगर सेना में भर्ती होता है। और ये कहानी है परंपरा की। जैसे हर, अ, परि-, एक परिवार में परंपरा होती है, मान लो किसी की फैक्ट्री है तो वो अपने बच्चे को फैक्ट्री में बैठाता है, धरोहर देता है फैक्ट्री में। कोई, अ, राजनीतिक आदमी है तो वो अपने बेटे को उसी राजनीतिक गतिविधियों में आगे बढ़ाता है। पर ये कहानी जो है वो एक विचित्र ये है कि इस घर की कहानी, इस परिवार की कहानी है फौज में जाना, मतलब फौज में भर्ती होकर भारत माँ की सेवा करना, ये इस परिवार की धरोहर है। आपके पास मकान नहीं है हो, घर नहीं हो, दुकान ना हो, पैसे ना हो, नौकरी ना हो, बट आपको भारतीय सेना में भर्ती होना ही होना है। ये इस घर की परंपरा है, धरोहर है। ये इसी के इसमें बाप बेटे का रिलेशन है, माँ बेटे का रिलेशन है, भाई बहन का रिलेशन है, दोस्त का रिलेशन है, प्रेम प्रेमी प्रेमिका का रिलेशन है, और सबसे ज़्यादा तो बाप बेटे का रिलेशन इस फिल्म में है।
जैसा कि फिल्म के ट्रेलर में, अ, प्रमोद जी देखने को मिला है कि जो बेटा है वो फौज में जाने के लिए तैयार नहीं है और जो पिता है, जैसा कि आपने बताया कि परंपरा है और परंपरा पर ही चाहते हैं कि वो भी जो है फौज में, अ, चला जाए, तो इसके ऊपर क्या सस्पेंस खोलेंगे या फिर तभी खुलेगा?
देखो मैडम, ऐसा है कि, अ, सस्पेंस तो खैर आपको 1 जून को पता लगेगा, बट ये जद्दोजहद है वो वही है कि बाप, उसका बाप, उसका बाप, उसका बाप, उसके परदादा, दादा सब भारतीय सेना में स-, भर्ती होकर भारत माँ की सेवा की, और वो खुद टांग उनकी खराब थी तो वो जा नहीं पाए, बेटा जाना नहीं चाहता। अब वो आदमी करे क्या? परंपरा टूटने खुद ने तोड़ी और अब बेटा भी नहीं करना चाहता। इसी जद्दोजहद के बीच ये कहानी आगे चलती है मैडम।
तो क्या लगता है कि जो हरियाणवी जो हरियाणवी पर्दे पर सबसे पहले ये फिल्म जो है वो आ रही है, तो कितनी पसंद आने वाली है लोगों के लिए? लोगों के लिए क्या कुछ नया जो है और भी ज़्यादा, क्योंकि हिंदी फिल्मों से हटकर कितनी होने वाली है ये फिल्म, एक bollywood फिल्म और एक आज जब हरियाणा के कुछ चाहते हैं लोग, लोगों को पता है हर घर में से आज हरियाणा के एक आर्मी मैन निकलता है, एक फौजी निकलता है, क्या उससे रिलेट कर पाएंगे?
बिल्कुल मैडम, ये कहानी उन्हीं की है जो सैन, जिनके पूरे का पूरे गांव, पूरे के पूरे परिवार सेना में जाने के लिए होते हैं। मतलब हम हरियाणा में पले बड़े हैं और शायद आपने भी हरियाणा को अच्छे से जान लिया होगा। आज से कुछ साल पहले तक तो कोई भी अगर किसी परिवार में बच्चा पैदा होता था तो माँ बापों का पहला सपना होता था कि ये सेना में जाएगा। तभी हम, ये हरियाणा तो है ना मैडम, खिलाड़ियों की, सेना की और किसानों की है। देखिए किसान जो है ना, वहीं से सब चीज़ निकलती है। अगर आप किसान या खेती करते हैं तो आप खिलाड़ी भी बन सकते हैं और आप भारतीय मतलब जवान भी बन सकते हैं, क्योंकि आपकी मेहनत तो आपके शरीर में है और आप मेहनत ही नहीं करेंगे तो ना तो खिलाड़ी बन सकते ना जवान बन सकते। ये बात। दूसरी मैडम, ये ऐसी पहली फिल्म है जो हरियाणा की पृष्ठभूमि पर बनी, हरियाणा में फिल्म बनी, हरियाणा के लोगों ने फिल्म बनाई, पर देश के दस राज्यों में रिलीज हो रही है और हरियाणा में सबसे ज़्यादा रिलीज हो रही है। मुझे लगता है कि हर उम्र का बच्चा, यानी कि छः सात साल से लेके जो साठ सत्तर पचहत्तर साल तक के आदमी को ये फिल्म देखनी चाहिए। सबके लिए इसमें सब कुछ है। जो बाप है उसको ये समझ में आएगा कि बाप को कितनी परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। बेटा है वो उस उम्र के लोग देखेंगे तो उनको ये समझ में आएगा कि एक बेटे को क्या करना चाहिए परिवार में और क्या नहीं करना चाहिए परिवार के लिए, समाज के लिए, देश के लिए। ये सब इस फिल्म में आपको देखने को मिलेगा।
तो आखिर में एक मैसेज जो है वो जनता के लिए जो एक जून को आप लोगों को एक भरपूर प्यार जो है वो मिले।
मैडम, यह बात हरियाणा में कह सकूं कि हरियाणा हिंदी में कह सकूं? ये तो मैडम बात यह है कि यह फिल्म पूरी तरह से भारतीय सेना को समर्पित है। हर डायलॉग में, हर गाने में, हर सीन में आपने या फिल्म में हरियाणवी कल्चर यानी कि हरियाणवी संस्कृति देखने मिलेगी।
बिल्कुल, यहाँ पर प्रमोद जी ने साफ तौर पर ये कह दिया है कि ये फिल्म जो है आपके लिए बिल्कुल पैसा वसूल होने वाली है, तो वेट मत कीजिए, आज ही टिकट जो है वो बुक कीजिए और एक जून को जाकर अपने नज़दीकी सिनेमा घर में इस फिल्म का आनंद उठाइए और जानिए कि आखिर फौजा की कहानी थी क्या। कैमरामैन विजय ठाकुर के साथ मैं शिवानी लोहिया, khabar fast, Gurugram.